आज कोई नहीं रोक सकता मुझे आज इस बन का एक एक दिन का जला डालूँगा मुझे बुर गए दावानल मैं तुम्हें ऐसा खड़ने की आज्या नहीं दूँगा मैया की नीन्ने व्यवदान पहुच रहा है मुझे सिक्रता करनी होगी कुछी समय पहले बुच्टी में चिंगारी से घबरा गया था अब इत्ते विसाल डावानल को निगल गया फिर से गरबढ़ करती का नाने समझाया था कुल लीला मत करना तुमारे समस्या और बढ़ जाएगी अब क्या करू दाओ जब जब मैं ऐसे अपने लल्ला के रोप में देखने का प्रयास करती हूँ मुझे प्रभो दिखते हैं कैसे कैसे समझाओ अपने आपको मैया मुझे पतो आपने का था रगनी के साथ मत्ती खेलना पर अगनी फेल रही थी क्यों प्रभो क्यों चीन रहे हो एक मैया से उसकी मंता मैं आपकी भागतावास से हूँ पर उसके साथ साथ आपकी मैया भी बने रहना चाहती हूँ आपको एक मैया बनकर दुलारना चाहते हूँ फटकारना चाहती हूँ डाटना चाहते हूँ तो फिर डाटो ना मैया फटकार लगाओ मुझे डंड दो कैसे काना, तुझे देखते ही मुझे, अपने भगवान दिखाई देने लगते हैं, मेरे मन में तेरे प्रति, भक्ति के भाव जाग रहे हैं मैया, ऐसा मत्ती करो ना मेरे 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 मेर मैया एक बार मेरी और दे को तुसरी अब वो ही काना हूँ चाप की पूच बनके पूरे विंदावन में गूंता था तेसे चड़ना बोलना सब सिखाया आपने पहले मेरा सत्य जाने भी न आप मुझे अपने डल्ला की तरह विभार करती थी अब मेरा सत्य जानने के बाद भी अप मेरा अल्ला के तरह ही पूच अपना न होगो क्यूंकि मैं तो वही हूँ अपका काना इत्ता प्यार करतो है तु मुझ से जब मैं तेरे भीतर भगवान का रूप देखती हूँ तो मैं भेवीत हो जाती हूँ काना जे सोचके कि तू तू मुझे छोड़के तो ना चला जाएगा कई गया भी तो सदेव आपकी हेदे में ही रहूँगा वही तो है मेरा असली निवास माता ओ माता तू ही सारे जग के है विधाता प्रेम है तेरा ऐसा निराला विवश हो कर आए जग पाला यशो मती मैया के नंदिलाला यशो मती मैया के नंदिलाला यशो मती मैया के नंदिलाला ये शोमतिल मैया के नंदिलाला कि नल्ला विगरता कर घर पहुंशकर जाड़ भुहारी भी करनी हैं का होगो ये सब हैर क्यों गए ये सब क्या होगा कली थो हम इस छेत्र के सुन्दर्था की प्रसंसा कर रहे थे ना और आज कछो बचो है तो बस चिंगारिया भास्म का ढेर और विनास का द्रिस्स चिंदा क्यों करती हो भावी जिसने इस वन को हम सब को जनने से पचायो है वहीं से फिर से हरा भरा कर देगो नंदराज इस समय घर जाना सुरक्षित होगो पूरो मर्क जल गयो है इन सुलक्ती चिंगरियों का ताप किसी बाला की अव्रिदी के पाव में लगगो तो चिंटा के कोई बात नहीं है बाबा हम सब मेरशी गर के अश्रूम में जा सकते हैं मा सारी ववास्ता हो जाएगी को यहां से देख दूर भी नहीं है मुझे लगतो है के हम सब को इसी गर के आश्रम जानो चाहिए वहाँ चल कर कुछ समय उनकी सेवा करेंगे और जैसे ही अगनी सांथ हो जाएगी और वेंदावन जाने को मार्क सुरक्सित हो जाएगो हम सब वापस लॉट चलेंगे अच्छा विचाह है वह मार्ची घरक जिन्होंने मेरा नाबकरन करा था कर दो कर दो जाएगह नाएग जाएग है अच्तान कर दोक्ता चाहिए यृट्वां साथ साथ आज से तुम्हें सारा संसार जिसने और नाम से पहचानेगा वो नाम है कृष्ण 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 प्रणाम रसीवर रेसिवर, आपका स्वास ठीक तो है ना? मारेशी को संबालो काना, ये तो इस राक्ष्टाव मैं आप कर देंगे तुम्हें और तब छोटी बाको, तुम्हारे भगवान उन्हें की सुमनेते फ्रसा आजाएगी भगतों को भगवान के दर्शन मिलते हैं मुझे तो साक्षात भगवान ही मिल गए इस समय मा भगवान नहीं बस आपका सिश्ची और शिवर स्मरण रखी है भगवान अपने भक के खर नहीं आए आज एक तूत्र अपनी मैया के साथ एक महरशी के आश्रम आ जाए देखो तू इसे एसे रिदे से लग रहो है जैसे कित्ते अच्छे से जानता हूँ जानता हूँ मैया बाबा ने कित्ती बार पतायों इनके बारे में कैसे मेरा नाम करण कर रहा था इसलिए तो इतने मिशेश है ये मेरे लिए अच्छा ही है कि ये सोदा जे भूल रही है कि इसका लला स्वयम स्री नारायन दवतार है आप सभी का यहां आना बहुत ही प्रसनता की बात है आप आए हैं अपनी इच्छा से फरन्तु मेरी इच्छा के बिना जा नहीं पाएंगे आपके साथ त्रमे बिताने है ये मर्शी कि शिग्रया से जाएंगी बिना हाँ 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 लगता है काना के मस्तिस में कोई योजना है कोई फिर से कोई लीला तो नहीं करने वाला ये आपके साथ लगता है किए बाते कानगए अपने दॉकर नहीं बतावागी कौनजा सीबात दाओ या शोरू फिर से जूजना बना रहे हो क्या मैं को योशेश चुचना कभी निंस बतानता दाओ चुवह ना हось है वह अपने आ सूझा दाओ पैसे दाओ, यूजना बनाओ भी क्यों? आज को चुशेश खुड़ी ना है अच्छा, तो मेरा जनम दिर इसके लिए विशेश अफसर नहीं है? या फिर इसस मरडी नहीं है कि आज मेरा जनम दिन है? ओहो काना, कितनी दूर फिक दी? अब जाके लेखे आनी पड़ीगी बल्राम वाहा खड़े क्या आओ? आओ घिल्ली लेके आते हैं अब मेरी बारी है ने-ने, अब मैं खेलूंगा क्या हूँ अदाओ क्या देख रहे हो? ऐसा लगा कि जैस्सो कोई था या? मैं ने-दाओ कोई ना-कोई दे जीव जन्तु हो गाई छोड़ो ना, अब आपी बारी मारो गिल्ली बर लगागे हाँ हाँ, मल राम को खेलने दो, अभी अभी आया ना अभी आपी आया वो अभी आया शब अभी आया अभी आप वो इड़ीं वो ब आया यहीं हत्या की थी ना उसने मेरे भाई बकासुर की और वो सारे बालक बड़े चाउ से देख रहे थे प्रशंसा कर रहे थे उस मायावी की मेरी बहन पूतना के हाथों से तो बच गए किन्तु अब मेरे क्रोज से मेरे भीतर देखती प्रदिशोत की अगनी से अब ना तो वो बालक बचेंगे और ना ही वो विश्णु आवतार और भूलना मत महाराज ने क्या कहा था सीधे सीधे उस मायावी के सामना नहीं करना है तुम्हें वो बालक बहुत चतुर है पर है तो एक बालक ही और एक नन्ना सा बालक क्या हानी पहुचाएगा मुझ जैसे महाविशाल बहाँ शक्तिशालिय अगासुर को पता नहीं तेरी मईया क्या-क्या सोच रही होगा दिवा के समय एक दुसरे को वजण दिया था कभी भी एक दुसरे से कच्छो ना चुपाएंगे हो और मैंने कितने गार सो तक तेरे दिव्य होने की बाद उससे चुपाई काना तुम नहीं तो कही थी कि मैं तुम्हारा सत्य तुम्हारी मईया को ना बताओ फिर तुम्हें स्वयम ही उन्हें अपने सत्य के बारे में क्यों बताया है लगतो है सब ठीक है क्या ठीक है कच्छो ठीक ना है बहुत कठिन है पर मैं प्रयास कर रहे हूँ कि स्वयम को समझा पाऊं कि मेरा लल्ला मेरे प्रभू स्रीहरी का अफ्तार है तु कहां जा रहो है बिना बताए पूरे संसार के लिए तु दिव्य होगो मेरे लिए तु केवल मेरा लल्ला है समझाई अब आखे कच्छो खा ले ले खाव पले आख खाव मैया तु खा पहले मैंने कही ना तु अब भी मेरा लल्ला ही है जो कल राज से भूखा है इसलिए अब चुप चाप खा और जे मती सोचियो कि मैया को सत्य का पता चलगो है तु कच्छो कहेगी ना तुरी मैया हूं का ना कस के डाटूंगी और आवसकता पड़ी ना तो डाटूंगी भी और दंड भी दूंगी और फिर भी बात ना मानी तु स्मरन है ना ओखल चिते यहां भी है आपकी डाट फटकार और डंड में खुलों से भी अधिक मिठा से ओया प्रेम है तेरा ऐसा निराला विवश हो कर आए जग पाला मया जोटी से अनमती चाहिए फिर से बन जाना है फिर से कोई लीला करनी है क्या हाँ वो बस बस अधिक बहाने बनाने के आवसकता ना है ठीक है चलाजा पर बन के अधिक भीतर ना जाना समझाई चलाँ मिल गए अनमती राहू आपना चलोगे हमारे साथ केलने नहीं तुम जाओ मुझे पादा लगाना है तो क्यों दाओ तो कि माने का है आज मेरा का है कि पौदे लगने से फल मिलते हैं पर पादा तो लोग को फल ना है इतने से गर फल नहीं आते खाना कम से कम एक वर्स प्रतिक्षय करनी पड़ती है तो एक वर्स के बाद इसी पौदे के नीचे बैट के फल खाएंगे आज केश विसिस दिन को समरत लखना सका हो ठीजर समारत रखेंगे ना सब समरत रखना बस अपने दाओ का जरव दिनिं ही बूल जाना तुम अज की दिन की एक और विसंज़ पाता है आज मा को बनाने के आसकता भीना पड़ी उसके बीना ही वन जानी की अन्मती मिल गई जे उई नवाद अब चलो बल रहा कहां थे तुम अच्छा तुम्हें पता है महर्शिगर्द ने मेरी विंती स्विकार कर ली है तुम्हारे जन दिन के विशेश अवसर पर तुम्हारे लिए विशेश पुजा करेंगे वो जो किसी को समरेडी ना रहे वो क्या सवी से जफ्तर क्या हुआ किसी ने शुबकामनाई नहीं दी सक्खा बूले तो कोई बात नहीं और छोटा भाई बूल गया मा क्या? यह कैसे संभाव है? वही तो मैं भी सोच रहूं मा पूरे संसार की हर चोटी से चोटी बात जिसे द्यान रहती है वो अपने बड़ भाई का जनम दिन क्यासे बूल सकता है? सुनो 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 यह तो अच्छा करो कि तुम सबने सा किसी ने भी दाओं को बता ना चलने दिया कि उनका जनम दिन हमें स्मरन है पर अब हमें उनके लिए कुछ ढून ना होगा हाँ, हम से प्योर सी कोईला कोई वीशे सुपार तो फिर गौवन्स का ध्यान कौन रखेगो और कौन तुन गईया मया की तो समस्या ना है पर जब बच्छडे मेरे वश्मियना आते इनने तो कानाई समालेगो अच्छा ठीक है तब तुम तब जाओ अरगोच अनूगा ढून कर रहाओ गईयसाब अब इनकी अनूपस्टीटी में शांची से अखासुर का अभीमान भंग करूँगा इसे क्या लगता है ये मुझे अपने चाल में फसा लेगा इसके मित्रों को मित्यू के चाल में ऐसे फसाऊँगा मैं कि ये रक्षा की इक्षा मांगेगा मुझसे जो हूँ बहुत विशेश जे फलू से बहुत प्रिया है जे पत्तरी के रतना शका अजगार पैबीत मती हो वसंता जे तो के वाले कंद्रा है अजगर होतो तो ऐसे मूँ खोल के थोड़ी ना मेठे रहतो और नहीं तो क्या पर एक बात तो है आज तो के सब कचुला देखो अटबुट चला विटर चलके देखते है क्या पत्तर बलराम के लिए कुछ अनोखा कुछ अधबुट मिल जाए जो गंद्रा बाहर से इतनी सुन्दर लग रही है उसके बितर कचुला कचु सुन्दर मिलेगो ही तो सच्छे में अजगर हुआ था तो काना है ना बच्चा के बाहर निकाल लेंगो जैसे स्वयम वका सुन्दर के दे से बाहर रहा था जै अत्तर ये अभी अभी आखे खुली इसने अरे बसंता तुझे तो हर बात पर कुछ ना कुछ दिखी जाता है इसे छोड़कर हम सब बीतर चलते है चलो चलो अरे मुझे अकेला सुनके कहा दा रहा हूँ बात देर हो गई मुझे अकेला देख कर भी आगा सुने अभी तक आक्रमन ने क्या इसमे तो उल्टी चाच चल ली मुझे आगार करने के स्टान पर मेरे सखाओं को इना आर मना लिया उसके सखाओं को आर बना लिया है मैंने अब उस विश्णु अवतार को इनकी रक्षा करने आना ही पड़ेगा और तब मैं उसके प्राण लेकर अपना प्रतिशोद पूरा करूंगा कया मैया अपना ध्यान रचना मुझे सखाओं को मुक्त कराने जाना होगा पड़ी अच्छी सुगंदा रही है किसके लिए पका रही हो काना और उसके सखाओं के लिए अपे तक जिस सब आपिस ना आये हैं अब मैं ही जाओंगी जाके वे आओंगी उन्हें भूख लगी आयोगी ना यह सुदा मैंने तुमसे इत्ती बड़ी बात चुपाई उसके लिए मुझसे क्रोधित हो ना ना आपके स्थान पे मैं होती तो मैं अभी ऐसो ही करती और भगवान की इच्छा से बड़ा तो आप अच्छू ना उड़तो है पर आप मुझे जाना होगा जिस सारे बालकों ने रात से केवल फल खाया हुआ है काथा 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 वनी घुंच रही है जे कंद्रा ही है चलो और वीतर चल के देखते है इन बालकों ने मेरा कारिय सरल कर दिया सोय में कृष्ण को खीच कर मुझे तक ले आए काथा काथा ये सब दिखाई नहीं दे रहे ये यहां खड़ा क्यों है भीतर आपालक ताकि तुझे और तेरे सखाओं को एक साथ पचालू मैं लगता है अम मुझे ही कुछ करना होगा काना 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 सेकंट चिन्ता मच कर सखाओ मैं आको हूँ मेरे सखाओ को शिकार बनाके तुम्हें बहुत बड़ा पाप किये आगा सुर्ख अब तुम्हें इसका डंदूंगा मैं शिक अब अब बहुत बड़ा कर सबस्क्राइब तुम्हें बड़ा नाके यह क्या हो रहा है मुझे कैसी माया है यह शिपिश्न अब तुम्हें का शिख कुष्य। अब तो मुझें कुष्य। नारायन, नारायन मैंने इतने पाप किये हैं प्रभू, फिर भी आपने सोयम मुझे मुक्ति प्रदान की, ऐसा सौभा की मुझे क्यूं मिला प्रभू? यह तो उना ही था गासुर, यह था विद्धी का विधान पुर्व जनम में तम राक्षे शंग चुन के पुत्र थे, युवा थे बाद बलवान और काम देग के समान, आकरशर होने के करण बाद गरवर हो गया था एक दिन एक बहुत ही ज्यानी और बलसागी रिशी उसी नदी में स्नान कर रहे थे, जिसके स्वच जल में स्नान करके, तुम अपनी कांती को और भी अधिक बढ़ाने आए थे यह क्या देख लिया मैंने, भला कोई इतना वक्र भी हो सकता है एक रूपरिद, इसी शण मेरी द्रिश्टी से दूर हो जा, किसी भयानक श्राप की भाती, कहीं तेरी इस देह की छाया, मेरे सुन्दर स्वरूपर ना पढ़ जाए भाग जा यहां से अभी भाण में आकर तुम्हें रिश्टी आक्षावर का उपास उड़ाया उन्हें तुम्हारे स्वबार पर बात करोद आया और इसलिए तुम्हें विनी का पाट पढ़ाने के लिए उन्होंने तुम्हें स्वराब दे दिया तुझे अपने अभीमान का पश्चताप न हुआ तो इस रिशी का तपोबल ब्यार्थ है मैं तुम्हें श्राब लेता हुआ है मूर्ख तु इस इक्षण प्रह्मान का सबसे गुरूप सर्प बन जाएगा गुरूप सर्प बन जाएगा ये ये क्या हो रहा है मुझे मेरी तवचा शमा रिशीवर शमा कर दीजिये मुझे मुझसे बहुत बड़ा पाप हो गया रिशीवर मैं मूर हूँ अज्यानी हूँ मैं किन्दु अम मुझे अपनी भूल का आवास हो गया है रिशीवर पश्चा थापकी अगनी में चल रहा हूँ मैं आप तो करपालू हैं दयालू हैं मुझे पर करपा करें मुझे पर करपा करें जमा कर दीजिये मुझे से अपने कर दीजिये मैंने तुम्हें क्षमा किया अगासुर पर मैं चाह कर भी अपना श्राप वापस नहीं ले सकता पर तुम्हें वर्दान अवश्य दे सकता हूँ तुम्हें अपने इश्राप युक्ति जीवन से मुक्ति स्वैम श्री विष्णों के करकंपलों से मिलेगी आज वैना उनके मा रिष्णी के सी वर्दान को पूरा किया है अब तुम भोसाक के चक्र से मुक्ति जाओगे